नवो नरायन, जाए महाकाल, जाए माब अगला मुखी आज के मेरे वीडियो का टॉपिक है कि किसी मंत्र का चलते फिरते जब करने से आपके जीवन में क्या घटित होता है चलते फिरते जब भी आप मंत्र जाब करते हैं तो क्या आपको मिलता है सबसे पहले हमें ये जानना होगा कि मंत्र क्या है देखिए मंत्र एक प्रकार की दोनी है, एक प्रकार के इसलोक हो सकता है, एक दोहा हो सकता है किसी भगवान की इस्तुती हो सकती है, वो संस्कत में हो सकती है, वो हिंदी में भी हो सकती है तो अलग-अलग भासाओं में हो सकती है इसमें भी कोई दोराई नहीं है लेकिन at the end में आप कुछ भी करें ये दरसाती है आपके भाव को और दरसाती है कि हमें उस इस्वर रूपी से कुछ चाहिए है अब वो चाहना भी अलग-अलग हो सकता है किसी को इस्वर चाहिए होता है तो कहने का मलब यह है कि मंत्र के अलग-अलग प्रकार है अब मंत्र के तीन प्रकार होते हैं एक होता है वाइडिक मंत्र एक होता है तंत्रोक्त मंत्र और दूसरा होता है साबर मंत्र यह भी अलग-अलग प्रकार है साबर मंत्र में हम गाउं की भासा में कभी-कभी ऐसे ऐसी भासा को प्रयोग करते हैं जिसमें फुहरता भी जलकती है और कई-कई जगे में इसमें हम दुहाई भी देते हैं साबर मंत्र बहुत जल्दी सिद्ध होते हैं लेकिन इनको भी सिद्ध करना पड़ता है अगर कोई ऐसा बोला है कि ये बिना सिद्ध किये मंत्र हो जाते हैं तो ये गलत है ऐसा नहीं है बस इन में अरपन तरपन मारजन इंसकी जगवत नहीं पढ़ती है लेकिन ये भी सिद्ध करना पढ़ता है दूसरे होते हैं तंत्रोक्त मंत्र जितनी तेजी से सिद्ध होते है उतनी तेजी से ये खतम भी हो जाती है इनकी बैटरी डिस्चार्ज जाती है तीसरे होते हैं वायदिक मंतर जितना समय लगाते हैं उतनी देर में ही ये काम भी करते हैं उतनी ही देर तक काम करते हैं अब हमेशा हमारे दिमाग में ये ख्याल आता है कुछ-कुछ लोग ऐसे होते हैं जिलके पास समय नहीं है, बिजनस में बिजी है, नौकरी में बिजी है, तो समय अपने आपको दे नहीं पाते हैं कि 2 गंटे, 3 गंटे बैट पाएं, या फिर उनका बिजी ऐसा schedule होता है, कि ऐसा नहीं कर पाते हैं कि हम 8 बजे ही कर पाएं जिस समय हमाएं पास समय हो, और समय में हम पूजा साद्णा करें, यह सिरम, चलते-फिरते-सोते-जागते-उरते-ईठते मंत्र का जाप कर ले जब हम पर समय हो अब सवाल यहाँ पर यह आता है कि क्या चलते फिरते उड़ते जागते वो मंत्र काम करेगा देखिए धान से सुनिएगा इस बात को मैं डीव तरीके से समझाता हूँ सबसे पहले कौन सा मंत्र चलते फिरते आप कर सकते हैं सबसे पहले तो नाम जाप आप कर सकते हैं राम राम, शेकेशन, सेकेशन किसी भगवान का जाप यहाँ महा मंत्र भी आप जाप सकते हैं हरे राम, हरे राम, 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 हरे अरे किशी प्रकार का आप नाम जाप कर सकते हैं ठीक है अपने माता-पिता का नाम आप ले सकते हो वो भी बहुत अच्छे से काम करता है आकास से उचे आपके पिता है प्रथवी से बड़ी आपकी माता है यह दर्जा प्राप्त है तो आपने माता-पिता का नाम ले सकते हो चलते कर सकते हैं इसमें कोई सक नहीं है कि इन मंत्रों के पीछे कोई विदी विदान नहीं होता है जब चाहें आप नाम जाब कर सकते हैं नाम जाब करने वाला सब कुछ प्रप्त कर सकता इसके बारे में मेरा एक विस्तत वीडियो आपको पहले के रोटीन वीडियो से पहले देखने को मिल जाएगा जिसमें मैंने नाम जाब की महिमा का वरन किया हुआ है अब क्या हमें सारे मंत्र चलते फिरते करने चाहिए क्या हमें फाइदा होगा मैं आपसे सीधी भासा में कहूं तो मैं कहूंगा नहीं होगा क्योंकि हर मंत्र के अलग-अलग vibrations होते हैं हर मंत्र का अलग-अलग तरीका होता हर मंत्र के पीछे नियम होते हैं ऐसे समझे इस बात को कि साइन्स को अगर हम पकड़के चलते तो साइन्स यह कहता है कि पानी को बैट कर पीना चाहिए और यह बात सच भी है आप पानी को ख़ड़े ख़ड़े पीजी आपको प्राबलम्स आज नहीं तो कल आगे जाके होगी बिल्कुल उसी तरके से मंतर भी होते हैं आज नहीं तो कल आपको प्राबलम्स हो जाएगी क्योंकि हर मंतर के पीछे एक विधी विधान होता है विधी विधान से हर चीछ चलती है क्या आप बताईए कि अगर आपके इग्जाम हो रहे हो तो आप पहले कॉपी को आगे से लिखना चालू करेंगे पीछे तक जाएंगे पूरे कॉपी को भरेंगे या ऐसा होगा कि पीछे का सीधे एक पन्ना आप पेज जो भी होता है लिखेंगे और दूसरी कॉपी ले लेंगे ये पॉसिबल है तो ये नियम नहीं होता है वरना examiner उस copy को cut मार देगा और लिखेगा कि ये copy blank थी blank में आ जाएगा और जो check करेगा आपकी copy में sign करेगा वो भी आपको बोल देगा कि आप copy की बरबादी कर रहे हैं आप कई पर भी आगे बढ़ना चाहते हैं तो पहले आप क्या करते हैं बिजनस में पहले समझते हैं बिजनस को पहले उसके बारे में जानते हैं फिर अपना account को देखते हैं हमारे पस कितने पैसे हैं अगले सालों के लिए कितना पैसे मैं कट्टा कर सकता हूं कितना मैं इस चीज को कहां तक ले जा सकता हूँ तो पहले रूप रेखा एक धाचा तयार करते हैं ये भी नियम है इवेन लाइफ में भी आपको बढ़ना होता है तो क्या आप डारेट गुड्डे हो जाते हैं नहीं ये भी नियम है अब उसे लोग बोलेंगे कि भगवान को करने के लिए नियम नहीं होता है ऐसा बिलकुल में नहीं है हर चीज का नियम है जब आप भगवान को प्राप्त ही करना चाहते हैं तो नाम जाप परफेक्ट है फिर आपको किसी मंतर के तरफ क्यों जाना क्यों हमें यक्षणी, हमें अपसरा, हमें गंदर्व, सुन्दर, योना, कन्याओं की मंतरों की जवत पा रही है कि हमें दिव्य सक्तिया चाहिए हमें ये भी चाहिए लेकिन जब आपको चाहिए है आपने ठान लिया है आपने मान लिया है, आपने जान लिया है करते हैं कौन से काम करते हैं इसके बारे में भी मैंने बता दिया है और जब इन मंत्रों को आप करते हैं तो मंत्र पूर्ण हो जाते हैं क्योंकि देखिए जब भी आप किसी मंत्र को नाम जाब को गुरू मंत्र को जपना चालू करेंगे और कई-कई बार जपेंगे तो मंत्र आपके चित में बैड जाएगा, आपके दिमाग में जम जाएगा, घूम जाएगा, तो आपका वो मंत्र 100% काम करेगा, क्योंकि सबसे पहले आपकी body को purify करेगा, आपके चक्र में बार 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 वो pressure डालेगा, चक्र आपके purify होने लग जाएगे, चक्र purify होंगे, तो सोचने का नजरिया और जिन्दवे को जीने का नजरिया, यह तीनों चीज बदल जाएगी आपकी, तो जगे पे वो वहाँ पर pinpoint करेगा, सबसे पहली बात है, ठीक है, तो तरीके आपके बहुत सारे बदलते चले जाएगे, यह तरीका होता है जीने का, समझने का, तो सबसे पहले आपके तरीके बदल जाएगे, वो मंतर फिर दीरे दीरे है, जब आपके चितर बस जाएगा, तो आप सोते हुए आपके दिवान को चलेगा, आप उठके बैठे होगे, तो आप करोगे, ऐसा लगेगा कि इस दिन मैंने नहीं किया, तो क्यों नहीं किया, फिर दीरे के अंदर नियम कानून है, तो वो मंतर आपको नुकसान कर जाएगा, और रियल में आप चाहे इसके लिए शुव वहाँ पुरान पढ़ें, आप वायव पुरान पढ़ें, आप कोई सी पुरान पढ़ लीचे, चाहे गरुन पुरान पढ़ लो, चाहे विश्नु पुरान सब में नियम कानून बताए गए हैं, और शीविलिंग के लिए भी नियम कानून है, तो हर चीज का तरीका होता है, इसमें कुतर्क करने की कोई बात नहीं है, सही तरीके से अगर आप जब तब करेंगे, जो जिसके लिए विधीविदान है, उसके लिए उस तरीके से विध रखा है और परमातरमा ने आपके भाग में सब कुछ लिख रखा है बस आपके अंदर वो क्या देखता है वो देखता है सक्ची सक्टी सक्ची भक्ती अगर आपके अंदर सक्ची शक्ती है सक्टी भक्ती है आपका द्रण निश्चे है तो यकीन मान के चलिए आपको वो सब क गलाम की.